Welcome to Ghatna Study. दोस्तों, आज हम dcode exam की तरफ से निकाले गए RO ARO exam के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच करेंगे और समय हम लोगों के पास बहुत कम है, इसलिए सभी प्रैक्टिस सेट को समाप्त करना है, वो थोड़ा जल्दी जल्दी कर रहे हैं। अगर कोई प्रश्न अस्पष्ट है या गलत हो जाता है तो उसे सही करने के लिए कमेंट में हमें ज़रूर बताएं और अभ्यास सेट के अंत में अपनी गलतियों को समझें और उन्हें सुधारने की कोशिश करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के प्रैक्टिस सेट की, जो कि सामान्य अध्ययन से संबंधित है। और सामान्य अध्ययन से संबंधित पहला प्रश्न है, आज का पहला प्रश्न है। प्रश्न है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें एक को कथन ए तथा दूसरे को कारण आर कहा गया है। कथन ए है, राष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है, और कारण आर है, संसद राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनी होती है। तो राइट आंसर इसका बी, ए तथा आर दोनों सही है, परंतु आर कथन ए की सही व्याख्या नहीं करता है, क्योंकि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 79 के अंतर्गत संसद के गठन का प्रावधान है और इस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी जिसमें राष्ट्रपति और संसद के दोनों सदन क्रमशः राज्यसभा और लोकसभा होंगे। इस प्रकार राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग है, लेकिन वह संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है। इस प्रकार यह स्पष्ट है कि दोनों कथन सत्य हैं, लेकिन दोनों कथनों में कोई तार्किक कथन कारण संबंध नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने भारत के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति व उत्तर प्रदेश के राज्यपाल तीनों पदों का कार्यभार संभाला है? राइट आंसर है बी, वीवी गिरी। वीवी गिरी ने भारत के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति व उत्तर प्रदेश के राज्यपाल तीनों पदों का कार्यभार, कार्यभार संभाला है। ऑप्शन बी राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक कोयला भंडार किस देश में उपलब्ध है? विश्व में सर्वाधिक कोयला भंडार संयुक्त राज्य अमेरिका में है। ऑप्शन ए राइट आंसर है, संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के पर्यटन स्थल हैं और दूसरी तरफ उनसे संबंधित जिला है। तो मलिक मोहम्मद जायसी की मज़ार ये रामनगर अमेठी में स्थित है और जेतवन विहार ये श्रावस्ती में स्थित है। मणिक पर्वत ये अयोध्या में स्थित है और सुकवा ढुकवा बांध ये झांसी में स्थित है। तो राइट आंसर होगा इसका ए, मलिक मोहम्मद जायसी की मज़ार का संबंध रामनगर अमेठी से है।
अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची फर्स्ट में कार्बनिक पदार्थ हैं और सूची सेकंड में उनके स्रोत हैं। तो सेलुलोज इसका संबंध है पौधे से और यूरिया कार्बनिक पदार्थ इसका स्रोत है जानवर और नेफ्थलीन कार्बनिक पदार्थ का स्रोत है कोयला और मिथाइल एल्कोहल इसका स्रोत है लकड़ी। ऑप्शन बी राइट आंसर है इसका। ए का तीसरा, बी का चौथा, सी का पहला और डी का दूसरा। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा बुनियादी रूप से पिछड़े सीमावर्ती क्षेत्रों के सर्वांगीण विकास के लिए मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना की शुरुआत कब की गई? ऑप्शन सी राइट आंसर है 24 जनवरी 2018 को। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा बुनियादी रूप से पिछड़े सीमावर्ती क्षेत्रों के सर्वांगीण विकास के लिए मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना की शुरुआत की गई 24 जनवरी 2018 को। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, नुल्लर बोर का मैदान किस देश में अवस्थित है? तो नुल्लर बोर का मैदान ऑस्ट्रेलिया में अवस्थित है। ऑप्शन ए राइट आंसर है ऑस्ट्रेलिया। अगला प्रश्न है, कपुआश नदी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है? पहला कथन है, यह विश्व की सबसे लंबी द्वीपीय नदी है और दूसरा कथन है, यह इंडोनेशिया की बोर्नियो द्वीप पर स्थित है। तो राइट आंसर है इसका डी, पहला व दूसरा दोनों कथन सही है, क्योंकि यह विश्व की सबसे लंबी द्वीपीय नदी है और यह इंडोनेशिया के बोर्नियो द्वीप पर स्थित है। अगला प्रश्न है, धुरिया लोक नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में किया जाने वाला प्रसिद्ध नृत्य है? ऑप्शन सी राइट आंसर है बुंदेलखंड। धुरिया लोक नृत्य उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र में किया जाने वाला प्रसिद्ध लोक नृत्य है। ऑप्शन सी राइट आंसर है बुंदेलखंड। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? एक तरफ उच्च न्यायालय दी हुई है और दूसरी तरफ उनकी स्थापना वर्ष दिया हुआ है। तो राइट आंसर है इसका बी, ये सही सुमेलित है। गुवाहाटी उच्च न्यायालय 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। बाकी के न्यायालय देखते हैं हम। दिल्ली हाईकोर्ट की स्थापना हुई थी उन्नीस में और हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट की स्थापना ये 1971 में हुई थी और पटना उच्च न्यायालय इसकी स्थापना हुई थी 1916 में। अगला प्रश्न है, एथिलीन की उच्च सांद्रता पाई जाती है। तो एथिलीन की उच्च सांद्रता पाई जाती है पक्का केला में, पक्का केला में। ऑप्शन सी राइट आंसर है पक्का हुआ केला।
अगला प्रश्न है, how to pay for the war पुस्तक किसने लिखी है? तो how to pay for the war पुस्तक जॉन मेनार्ड कीन्स द्वारा लिखी गई है। ऑप्शन सी राइट आंसर है, जॉन मेनार्ड कीन्स। अगला प्रश्न है, भारत की आज़ादी की आज़ादी से पहले कांग्रेस के तीन पत्र क्रमशः 1899, 1916 और 1936 में लखनऊ में आयोजित किए किए गए थे। निम्नलिखित में से किसने इस, इनमें से किसी भी अधिवेशन की अध्यक्षता नहीं की थी? तो राइट आंसर है यहाँ पे बी, दीनसा इदुल इदुलजी वाचा। दीनसा इदुल्ली इदुलजी वाचा ने किसी भी अधिवेशन की अध्यक्षता नहीं की थी। ऑप्शन बी राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित संधियों को काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा डी, दूसरा, चौथा, तीसरा और पहला, क्योंकि सालबाई की संधि हुई थी सत्रह सौ बयासी ईस्वी में और श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी सत्रह सौ बानवे ईस्वी में और वसीन की संधि हुई थी 1802 में और अमृतसर की संधि हुई थी 1809 में। तो इसका सही कालक्रम होगा ऑप्शन डी, दूसरा, चौथा, तीसरा और पहला। अगला प्रश्न है, अस्थि एवं दंत निर्माण में मुख्य रूप से किन तत्वों की आवश्यकता होती है? तो अस्थि एवं दंत निर्माण में मुख्य रूप से कैल्शियम एवं phosphorus, option C right answer है, इन तत्वों की आवश्यकता होती है। ऑप्शन सी राइट आंसर है, कैल्शियम एवं फास्फोरस। अगला प्रश्न है, जल शक्ति अभियान कैच द रेन को सर्वप्रथम किस वर्ष शुरू किया गया था? जल शक्ति अभियान कैच द रेन को सर्वप्रथम शुरू किया गया था ऑप्शन सी 2021 में। राइट आंसर है ऑप्शन सी 2021। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही हैं? तो पहला कथन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 188 के तहत राज्य विधानमंडलों के सचिवालय के लिए प्रावधान किए गए हैं। और कथन दो है, किसी राज्य की विधानसभा का सचिवालय संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री के मार्गदर्शन और नियंत्रण में कार्य करता है। और पूछा गया है, नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सही सही उत्तर है ऑप्शन सी, ना तो पहला और ना ही दूसरा कथन सही है, क्योंकि भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ सत्तासी राज्य विधानमंडलों के सचिवालय के लिए प्रावधान करता है और इसमें अनुच्छेद 188 दिया हुआ है। पहला कथन गलत हो जाएगा। और दूसरा कथन है, किसी राज्य की विधान सभा का सचिवालय संबंधित राज्य के विधानसभा अध्यक्ष के मार्गदर्शन और नियंत्रण में कार्य करता है। तो ये कथन भी गलत हो जाएगा, इसमें मुख्यमंत्री का मार्गदर्शन लिखा है। ऑप्शन सी राइट आंसर है, ना तो पहला और ना ही दूसरा कथन सही है।
अगला प्रश्न है, मौर्य काल में प्रचलित तीर्थ शब्द किसे संदर्भित करता है? तो मौर्य काल में प्रचलित तीर्थ शब्द मौर्य प्रशासन में शीर्ष अधिकारियों के समूह को प्रदर्शित करता है। ऑप्शन ए राइट आंसर है, मौर्य प्रशासन में शीर्ष अधिकारियों के समूह को। अगला प्रश्न है, भारत का पहला हरित गाँव खोनोमा किस राज्य में स्थित है? तो भारत का पहला हरित गाँव खोनोमा नागालैंड राज्य में स्थित है। ऑप्शन बी राइट आंसर है, नागालैंड। अगला प्रश्न है, किसी देश की अर्थव्यवस्था में घरेलू वित्तीय बचतों का निम्नलिखित में से क्या महत्व होता है? तो इसमें तीन कथन दिए हुए हैं। पहला है, यह सरकार के राजकोषीय घाटे के वित्त पोषण का एक प्रमुख साधन होता है। और दूसरा कथन है, इसमें निवेश के किस निवेश के लिए पूंजी प्राप्त होती है। और तीसरा कथन है, समृद्धि के लिए विदेशी पूंजी पर निर्भरता कम होती है। अब पूछा गया है, नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा डी, पहला, दूसरा व तीसरा, तीनों कथन सही है, क्योंकि यह सरकार के राजकोषीय घाटे के वित्त पोषण का एक प्रमुख साधन होता है और इससे निवेश के लिए पूंजी प्राप्त होती है और समृद्धि के लिए विदेशी पूंजी पर निर्भरता कम होती है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध क्रांतिकारी सचि सचींद्र नाथ सान्याल को प्रसिद्ध क्रांतिकारी सचिंद्र नाथ सान्याल को आजीवन काला पानी की सजा किस केस में हुई थी? तो प्रसिद्ध क्रांतिकारी सचिंद्र नाथ सान्याल को आजीवन काला पानी की सजा बनारस षड्यंत्र केस में हुई थी। ऑप्शन ए राइट आंसर है, बनारस षड्यंत्र केस। अगला प्रश्न है, इजराइल की सीमा निम्न में से किस देश से नहीं लगती है? तो इजराइल की सीमा नहीं लगती है सऊदी अरब से। ऑप्शन बी राइट आंसर है। बाकी जॉर्डन, मिस्र और लेबनान इन देशों से इजराइल अपनी सीमा साझा करता है। अगला प्रश्न है, स्मारकों और स्थलों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो स्मारकों और स्थलों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है 18 अप्रैल को। ऑप्शन बी राइट आंसर है, 18 अप्रैल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित घटनाओं को सही कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए तथा नीचे दी गई कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सही कालक्रम होगा ऑप्शन बी राइट आंसर है, दूसरा, पहला, तीसरा और चौथा, क्योंकि मदन लाल ढींगरा द्वारा लंदन में कर्जन वाइली की हत्या 1 जुलाई 1909 ईस्वी में की गई थी और जिसके बाद उन्हें 17 अगस्त 1909 को फांसी दे दी गई थी। और उसके बाद में आएगा जतिन दास या यतीन्द्रनाथ दास की तिरसठ दिन की भूख हड़ताल के कारण लाहौर सेंट्रल जेल में मृत्यु हुई थी तेरह सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को। और उसके बाद में चंद्रशेखर आज़ाद की मृत्यु 27 फरवरी 1931 को अल्फ्रेड पार्क, वर्तमान चंद्रशेखर आज़ाद पार्क में। और उसके बाद में भगत सिंह, सुखदेव व राजगुरु को फांसी दी गई थी 23 मार्च 1931 को। राइट आंसर होगा बी, दूसरा, पहला, तीसरा और चौथा सही क्रम है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद पूर्व संवैधानिक कानून को प्रभावी रूप से जारी रखने से संबंधित है? तो ऑप्शन इसका बी राइट आंसर होगा अनुच्छेद तीन सौ बहत्तर। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ बहत्तर पूर्व संवैधानिक कानून को प्रभावी रूप से जारी रखने से संबंधित है। ऑप्शन बी राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, अफ्रीका की प्रसिद्ध विक्टोरिया झील को, झील की सीमा किस देश से नहीं लगती है? तो अफ्रीका की प्रसिद्ध विक्टोरिया झील की सीमा रवांडा देश से नहीं लगती है। Option D right right answer होगा रवांडा। अगला प्रश्न है, टॉर्न झील। टॉर्न झील है एक मरुस्थली झील या फिर एक ग्लेशियरीय झील या फिर एक गोखुर झील या फिर एक क्रेटर झील। तो टर्न झील है एक ग्लेशियर झील। ऑप्शन बी राइट आंसर है एक ग्लेशियर झील। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ भौतिक राशि दी हुई है और दूसरी तरफ उनसे संबंधित मात्रक दी हुई है। तो सही सुमेलन नहीं पूछा गया है। ऑप्शन डी राइट आंसर है चुंबकीय फ्लक्स। ये हेनरी से संबंधित नहीं है क्योंकि चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है वेबर। बाकी के दाब ये पास्कल से संबंधित है और लेंस की क्षमता का मात्रक डायप्टर होता है और नाभिकीय लंबाई का मात्रक फर्मी होता है, जबकि चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक हेनरी ना होकर के वेबर होता है। ऑप्शन डी राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें एक को अभिकथन ए तथा दूसरे को कारण आर से चिन्हित किया गया है। अभिकथन ए कहता है बादलों में बिजली की चमक गड़गड़ाहट से पहले दिखाई देती है और कारण आर है प्रकाश का वेग ध्वनि के वेग से अधिक होता है। अब पूछा गया है नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सही उत्तर है ए, ए तथा आर सत्य है और आर ए की सही व्याख्या करता है क्योंकि बादलों में बिजली की चमक गड़गड़ाहट से पहले दिखाई देती है, कारण होता है प्रकाश का वेग ध्वनि के वेग से अधिक होता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है? तो पहला कथन है, बेतवा यमुना नदी की बेतवा यमुना नदी से झांसी में मिलती है। और दूसरा कथन है, केन नदी यमुना नदी से हमीरपुर में मिलती है। अब पूछा गया है नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, ना तो पहला और ना ही दूसरा कथन सही है, क्योंकि बेतवा यमुना नदी से हमीरपुर में मिलती है, जबकि केन यमुना में भोजहा बांधा के पास मिलती है। और मध्य प्रदेश से आने वाली बेतवा नदी बेत्रवती उत्तर प्रदेश में ललित जिले से प्रवेश करती है और इसे बुंदेलखंड की गंगा के रूप में जाना जाता है। और मध्य प्रदेश से आने वाली केन नदी, जिसे हम कर्णावती भी कहते हैं, और ये उत्तर प्रदेश में बांदा जिले से प्रवेश करती है। तो राइट आंसर होगा इसका डी, ना तो पहला और ना ही दूसरा सही है। अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची फर्स्ट में मंदिर दिए हुए हैं और सूची सेकंड में उनसे संबंधित राज्य दिए हुए हैं। तो चित्रगुप्त स्वामी मंदिर, इसका संबंध है कराची तमिलनाडु से, ये कराची तमिलनाडु में स्थित है। और रुद्देश रुद्देश्वर मंदिर ये तेलंगाना से संबंधित है। और चौंसठ योगिनी मंदिर ये मध्य प्रदेश से संबंधित है। और चेन्ना केशव मंदिर ये कर्नाटक से संबंधित है। तो सही सुमेलन होगा ऑप्शन सी में ए का दूसरा, बी का पहला और सी का चौथा और डी का तीसरा। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक नर्मदा की सहायक नदी नहीं है? तो अरुणावती नदी ये नर्मदा की सहायक नदी नहीं है, ऑप्शन डी राइट आंसर है। बाकी की तवा, शक्कर और दूधी ये सभी नर्मदा की सहायक नदियां हैं। बाकी अरुणावती नदी ये नर्मदा की सहायक नदी ना होकर के तापी की सहायक नदी है, तापी नदी की सहायक नदी है। ऑप्शन डी राइट आंसर है इसका, अरुणावती। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में दुर्लभ करेली मिट्टी से बनी पर्यावरण फ्रेंडली मूर्तियां, मूर्तियों एवं बर्तनों की देश विदेश में अच्छी खासी मांग है? तो उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर क्षेत्र में दुर्लभ करेली मिट्टी से बनी पर्यावरण फ्रेंडली मूर्तियों एवं बर्तनों की देश विदेश में अच्छी खासी मांग है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, मिर्जापुर। अगला प्रश्न है, किस मुगल बादशाह ने मखदू मखसुदाबाद यानी कि मकसूदाबाद नामक शहर की स्थापना की जो बाद में मुर्शिदाबाद के नाम से प्रसिद्ध हुआ? तो अकबर एक मुगल बादशाह थे, इन्होंने मकसूदाबाद नामक शहर की स्थापना की जो बाद में मुर्शिदाबाद के नाम से प्रसिद्ध हुआ। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, अकबर।
उत्तर प्रदेश के विभिन्न संगीत घरानों के संबंध में सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसमें राइट आंसर होगा सी, ए का तीसरा यानी कि विंदादीन महाराज मंदिर, इसका संबंध है लखनऊ घराना से। और बी का है पहला ध्रुव तारा जोशी, इसका संबंध है इटावा घराना से। और तीसरा है भीमसेन जोशी, इसका संबंध है किराना घराना से। और ऑप्शन डी है केशर बाई केरकर, केसर बाई केरकर इस घराने का संबंध होगा दूसरा यानी अतरौली घराना से। तो सही आंसर है इसका सी। अगला प्रश्न है, अर्थव्यवस्था में बुल और बियर शब्दावली का संबंध किससे है? अर्थव्यवस्था में बुल और बियर शब्दावली का संबंध है शेयर बाजार से। ऑप्शन बी राइट आंसर है शेयर बाजार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सही है? पहला कथन है, भोजन का पूर्ण पाचन छोटी आंत में हो जाता है। और दूसरा कथन है, रक्त में अधिकतम पोषक तत्व बड़ी आंत में अवशोषित होता है। यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा डी, केवल पहला कथन सही है, भोजन का पूर्ण पाचन छोटी आंत में होता है। अगला प्रश्न है, बगीचे बगीचे में खेलते समय एक बच्चे ने अचानक एक संवेदनशील पौधे सिमोसा पुडिका को छू लिया, जिससे उसकी पत्तियां मुरझा गईं। यह किस प्रकार की परिघटना को संदर्भित करता है? तो बगीचे में खेलते समय एक बच्चे ने अचानक एक संवेदनशील पौधे सिमोसा पुडिका को छू लिया, जिससे उसकी पत्तियां मुरझा गईं। यह स्फीति दबाव प्रकार की एक परिघटना को प्रदर्शित करता है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा स्फीति दबाव। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, यानी कि गलत सुमेलन पूछा गया है। तो कायथा, इसका संबंध, कायथा एक पुरा, पुरातात्विक स्थल है और इसका संबंध उज्जैन मध्य प्रदेश से है। चिरांद का संबंध बिहार से है और पांडु राजा रडबी इसका संबंध है पश्चिम बंगाल से और दैमाबाद पुरातात्विक स्थल का संबंध है महाराष्ट्र से। राइट आंसर होगा ए, कायथा का संबंध उज्जैन मध्य प्रदेश से है। अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची फर्स्ट में वंश है और सूची सेकंड में उनके संस्थापक। तो सातवाहन इसका संस्थापक सिमुक था और चाहमान इसका संस्थापक वासुदेव था और कलचुरी वंश का संस्थापक वामराज देव थे और चंदेल वंश के संस्थापक नन्नुत्र थे। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा इसका। ए का चौथा, बी का तीसरा और सी का दूसरा, डी का पहला।
अगला प्रश्न है, कर जीडीपी अनुपात के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है? पहला कथन है, यह किसी देश की जीडीपी की तुलना में प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष कर राजस्व का अनुपात होता है। और दूसरा कथन है, यह किसी देश की अर्थव्यवस्था के आकार के संबंध में कर राजस्व उत्पन्न करने की क्षमता की एक उपयोगी माप है। अब पूछा गया है, नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सही उत्तर है बी, पहला और दूसरा दोनों कथन सही है, क्योंकि कर जीडीपी अनुपात के संबंध में यह किसी देश की जीडीपी की तुलना में प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष कर राजस्व का अनुपात होता है और यह किसी देश की अर्थव्यवस्था के आकार के संबंध में कर राजस्व उत्पन्न करने की क्षमता की एक उपयोगी माप है। अगला प्रश्न है, अरबी या घुइयां की सब्जी में कनकनाहट के लिए मुख्यतः उत्तरदायी होता है। तो अरबी और घुइयां की सब्जी में कनकनाहट के लिए मुख्यतः उत्तरदायी होता है calcium oxalate. Option B right answer है कैल्शियम ऑक्सलेट। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ संगठन दिए हुए हैं और दूसरी तरफ उनके संस्थापक दिए हुए हैं। तो नेटिव प्रेस एसोसिएशन इसके संस्थापक सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे और इंडिया सोसाइटी इसके संस्थापक आनंद मोहन बोस थे और ईस्ट ईस्ट इंडिया एसोसिएशन इसके संस्थापक दादा भाई नौरोजी थे और बॉम्बे एसोसिएशन इसकी स्थापना जगन्नाथ शंकर ने की थी। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है यहाँ पे, इंडिया सोसाइटी की स्थापना आनंद मोहन बोस ने की थी। ये सुमेलन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। पहली सूची में अयस्क क्षेत्र है और दूसरी सूची में दिया हुआ है उनसे संबंधित राज्य। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सी, यानी कि ए का चौथा हासपेट, इसका संबंध कर्नाटक से है और बी का तीसरा होगा हम, इसका संबंध आंध्र प्रदेश से है और सांकेलियम इसका संबंध है गोवा, सांकेलियम का संबंध है गोवा से और डी का पहला होगा तो लोहार, लोहरा पहाड़ी इसका संबंध महाराष्ट्र से है। राइट ऑप्शन है सी, ए का चौथा, बी का तीसरा, सी का दूसरा और डी का पहला। अगला प्रश्न है, राज्यपाल। राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है, यह कथन किसका था? तो राज्यपाल सोने की पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समान है, यह सरोजनी, सरोजनी नायडू ने कहा था। ऑप्शन ए राइट आंसर है सरोजनी नायडू।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई है? तो भारतीय भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई है भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ अठारह सौ बानवे, सॉरी अठारह सौ बानवे। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई है। राइट आंसर है बी। अगला प्रश्न है, भारत ने अपना आधिकारिक परमाणु सिद्धांत किस वर्ष जारी किया, किया था? तो भारत ने अपना आधिकारिक परमाणु सिद्धांत वर, वर्ष 2003 यानी कि जनवरी 2003 में जारी किया गया था। ऑप्शन डी राइट आंसर है, जनवरी 2003। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाले राज्यों का सही अवरोही क्रम क्या होगा? तो जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाले राज्यों का अवरोही क्रम होगा। ऑप्शन ए में दिया हुआ है महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल। ये अवरोही क्रम सही है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन में गांवों तक राष्ट्रीय संदेश पहुंचाने के लिए जादुई लालटेनों का प्रयोग किया जाता था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन में गांवों तक राष्ट्रीय संदेश पहुंचाने के लिए जादुई लालटेनों का प्रयोग किया गया किया जाता था। ऑप्शन सी राइट आंसर है, सविनय अवज्ञा आंदोलन। अगला प्रश्न है, मछली उत्पादन के मामले में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो मछली उत्पादन के मामले में भारत का तीसरा स्थान है। ऑप्शन सी राइट आंसर है, सी तीसरा स्थान। अगला प्रश्न है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय के संबंध में निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है, यानी कि गलत कथन पूछा गया है। तो उनका जन्म उत्तर प्रदेश के वाराणसी में हुआ था, ये कथन गलत है क्योंकि उनका जन्म जो है उत्तर प्रदेश के मथुरा में हुआ था। ऑप्शन ए गलत है, वाराणसी की जगह पे मथुरा होना चाहिए था। और ऑप्शन बी भी है, उन्हों, उन्होंने एकमात्र मानवतावाद के दर्शन का प्रतिपादन किया था। और ऑप्शन सी है, उन्होंने स्वदेश नाम से एक दैनिक समाचार पत्र का प्रकाशन किया था। और ऑप्शन डी है, उन्होंने राष्ट्र चिंतन नामक पुस्तक लिखी थी। तो बी, सी, डी ये तीनों सही है। ए कथन गलत है, उनका जन्म उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले में हुआ था, पंडित दीनदयाल उपाध्याय का।
अगला प्रश्न है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें एक को कथन ए तथा दूसरे को कारण आर कहा गया है। तो कथन ए है, अंग्रेजों ने भारत के भारत में पाश्चात्य शिक्षा को प्रारंभ किया और ऑप्शन यानी कि कारण आर है, वे भारतीयों को वैज्ञानिक एवं राष्ट्रीय प्रगति के प्रति जागरूक करना चाहते थे। पूछा गया नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सही उत्तर है ए सही है परंतु आर गलत है, क्योंकि अंग्रेजों ने भारत में पाश्चात्य शिक्षा का प्रारंभ किया था, ये सही है। और कारण आर में है, वे भारतीयों को वैज्ञानिक एवं राष्ट्रीय प्रगति के प्रति जागरूक करना चाहते हैं, चाहते थे, ये कथन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, वर्ष सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा प्रस्तुत की गई कॉर्नवालिस संहिता का संबंध किससे है? वर्ष सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा प्रस्तुत की गई कॉर्नवालिस संहिता का संबंध है ऑप्शन बी न्यायिक सुधारों से। राइट आंसर है बी न्यायिक सुधार। अगला प्रश्न है, रेडियो धर्मिता निम्न में से किस एक यंत्र से नापी जाती है? तो रेडियो धर्मिता गाइगर, गाइगर मूलर काउंटर के द्वारा मापी जाती है। ऑप्शन बी राइट आंसर है गाइगर मूलर काउंटर। अगला प्रश्न है, यूरेनियम विखंडन की सतत प्रक्रिया को जारी रखने के लिए किन कणों की आवश्यकता होती है? तो यूरेनियम विखंडन की सतत प्रक्रिया को जारी रखने के लिए ऑप्शन सी न्यूट्रॉन कणों की आवश्यकता होती है। राइट आंसर है सी न्यूट्रॉन। अगला प्रश्न है, हिंदू पंचांग के अनुसार निम्नलिखित महीनों को सही कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो सही कालक्रम होगा इसका ऑप्शन बी में पहला, तीसरा, दूसरा व चौथा। पहला भाद्रपद और उसके बाद में आएगा तीसरा अश्विनी पद और उसके बाद में आएगा दूसरा अग्रहायण पद, अग्रहायण, और फिर आएगा चौथा पूष। अगला प्रश्न है, डीपी धर मॉडल पर आधारित निम्नलिखित में से कौन सी पंचवर्षीय योजना अपने निर्धारित समय से एक वर्ष पहले समाप्त कर दी गई, जिसके अंतर्गत पहली बार गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था? तो डीपी धर मॉडल पर आधारित ऑप्शन बी में दिया हुआ है पांचवी पंचवर्षीय योजना अपने निर्धारित समय से एक वर्ष पहले समाप्त कर दी गई, जिसके अंतर्गत पहली बार गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। ऑप्शन बी राइट आंसर है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के प्रदूषण को मापने के लिए बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड बीओडी का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन सी राइट आंसर है जल प्रदूषण। जल प्रदूषण को मापने के लिए बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड यानी कि बीओडी का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर है जल प्रदूषण। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में बॉक्साइट के लिए प्रसिद्ध राजगवां क्षेत्र किस जिले में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में बॉक्साइट के लिए प्रसिद्ध राजगवां क्षेत्र बांदा जिले से संबंधित है। ऑप्शन सी राइट आंसर है बांदा। अगला प्रश्न है, इरुलार और कनिक्कर जनजातियां किस राज्य में पाई जाती हैं? तो इरुलार और कनिक्कर जनजातियां पाई जाती हैं तमिलनाडु में। ऑप्शन डी राइट आंसर है तमिलनाडु। अगला प्रश्न है, प्रसन्न प्रच्छन्न बेरोजगारी का सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? यानी प्रच्छन्न बेरोजगारी का सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? राइट ऑप्शन है ए रेगनर नर्क्स के द्वारा किया गया था। ऑप्शन ए राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची फर्स्ट में उत्तर प्रदेश की झीलें दी हुई है और सूची सेकंड में उनकी अवस्थिति दी हुई है। तो गौर झील का संबंध है रामपुर में, रामपुर से, और लीलौर झील का संबंध है बरेली से, और दरबन झील का संबंध है अंबेडकर नगर से, और मेस, मेसड़ा, मेसड़ा झील का संबंध है अंबेडकर नगर से, और नौह झील का संबंध है मथुरा से। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका, ए का तीसरा, बी का पहला, सी का चौथा और डी का दूसरा। अगला प्रश्न है, संघ लोक सेवा आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे जिनका कार्यकाल अक्टूबर 1926 से लेकर अगस्त 1932 तक रहा? तो राइट ऑप्शन है A sir Ross Barker. Sir Ross Barker संघ लोक सेवा आयोग के पहले अध्यक्ष थे जिनका कार्यकाल अक्टूबर 1926 से लेकर अगस्त 1932 तक रहा था। ऑप्शन ए राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें एक को कथन ए तथा दूसरे को कारण आर कहा गया है। तो पहला कथन है ए, सतत विकास मानव समाज के कल्याण हेतु महत्वपूर्ण है। कारण आर है, सतत विकास से अभिप्राय ऐसे विकास से है जो भावी पीढ़ी की जरूरतें पूरी करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना वर्तमान समय की आवश्यकता को पूरी करे। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है। ऑप्शन ए राइट आंसर है, ए तथा आर दोनों सही है तथा आर कथन ए की सही व्याख्या करता है। सतत विकास मानव विकास के कल्याण हेतु महत्वपूर्ण है। कारण है इसका, सतत विकास से अभिप्राय ऐसे विकास से है जो भावी पीढ़ी की पीढ़ी की जरूरतें पूरी करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना वर्तमान समय की आवश्यकता को पूरी करे।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत की सुदूर दक्षिण भौगोलिक इकाई कौन सी है? तो भारत की सुदूर दक्षिण भौगोलिक इकाई है ग्रेट निकोबार द्वीप समूह, ऑप्शन डी राइट आंसर है इसका। अगला प्रश्न है, H T M L, H T M L का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप है option B hyper text markup language, option B right answer है। अगला प्रश्न है, भारत के विभाजन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? तो भारत के विभाजन के संदर्भ में सही कथन है ऑप्शन सी, भारत के विभाजन के विकल्प के रूप में गांधी जी ने माउंटबेटन को सुझाया था कि वे जिन्ना को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करें। ऑप्शन सी राइट आंसर है इसका। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से जीवाणु जनित जूनोटिक रोग हैं? तो जीवाणु जनित जूनोटिक रोग हैं ऑप्शन ए पहला व तीसरा, यानी कि बिसहरिया और brucellosis. Brucellosis option A right answer है, केवल पहला व तीसरा सही, सही है, बिसहरिया और ब्रूसिलोसिस। अगला प्रश्न है, भारतीय संसद द्वारा पूरा पुरावशेष तथा बहुमूल्य कलाकृति अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो भारतीय संसद द्वारा पुरावशेष तथा बहुमूल्य कलाकृति अधिनियम पारित किया गया था 1972 में। ऑप्शन सी राइट आंसर है 1972। अगला प्रश्न है, राउरकेला और इस्पात संयंत्र के लौह अयस्क का मुख्य स्रोत क्या है? तो राउरकेला और इस्पात लौह संयंत्र, इस्पात लौह अयस्क का मुख्य स्रोत है ऑप्शन ए क्योंझर बोनाई क्षेत्र। क्योंझर बोनाई क्षेत्र राउरकेला लौह इस्पात संयंत्र के लौह अयस्क का प्रमुख स्रोत है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से भारतीय मानसून को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक हैं? तो भारतीय मानसून को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक ये सभी हैं। अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसारण क्षेत्र, हिंद महासागर द्विध्रुव, अल नीनो, मैस्करणी उच्च दाब क्षेत्र। ऑप्शन डी सही है, उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची फर्स्ट में झूमिंग कृषि दी हुई है और सूची सेकंड में देश या उनका स्थान दिया हुआ है। तो इसका सही मिलान होगा ऑप्शन ए, ए का चौथा, बी का तीसरा, सी का पहला और डी का दूसरा। यानी कि ए का चौथा है मिल्पा यूकाटन व ग्वाटेमाला से संबंधित है और बी का तीसरा झूमिंग उत्तर पूर्वी भारत से संबंधित है और सी का है पहला यानी कि केगनिन, इसका संबंध फिलीपींस से है और डी में है रोका, इसका संबंध है ब्राजील से। तो राइट राइट ऑप्शन है इसका ए। ए का चौथा, बी का तीसरा, सी का पहला और डी का दूसरा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन डी में दिया हुआ है नगोया एयरक्राफ्ट उद्योग, इसका सुमेलन सही नहीं है। बाकी के नेतान्या, इसका सुमेलन है हीरा की कटाई व पॉलिश से और ब्यूनस आयर्स का संबंध है जलपोत निर्माण से और सीफील्ड का संबंध कटलहरी उद्योग से है। तो ए बी सी ये तीनों सही सुमेलित हैं, ऑप्शन डी सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शन डी में दिया हुआ है नगोया, यह सूती वस्त्र व ऑटोमोबाइल उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन डी सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, भारत में लघु चित्रकला का जनक किसे माना जाता है? भारत में लघु चित्रकला का जनक माना जाता है पाल को। ऑप्शन सी राइट आंसर है पाल। अगला प्रश्न है, जैव विविधता एवं पारिस्थितिकी तंत्र सेवाओं पर अंतर सरकारी विज्ञान नीति मंच के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से या कौन सा कथन सही है? तो राइट आंसर है इसका डी, पहला, दूसरा व तीसरा सभी कथन सही हैं। इसका गठन वर्ष 2012 में किया गया था और इसका मुख्यालय बॉन जर्मनी में स्थित है और भारत इसका सदस्य देश है। ऑप्शन डी राइट आंसर है पहला, दूसरा व तीसरा। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश भारत में हुए शैक्षिक विकास के कार्य विकास के क्रम में केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड द्वारा शिक्षा की सार्जेंट योजना किस वर्ष प्रस्तुत की गई थी? तो शिक्षा की सार्जेंट योजना ये प्रस्तुत की गई थी 1944 ईस्वी में। ऑप्शन सी राइट आंसर है 1944। अगला प्रश्न है, फ्यूज तार जिस धातु की बनी होती है उसकी विशेषता क्या होती है? तो फ्यूज तार जिस धातु की बनी होती है उसकी विशेषता होती है उच्च प्रतिरोधक शक्ति। ऑप्शन सी राइट आंसर है उच्च प्रतिरोधक शक्ति। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यानी कि गलत सुमेलन पूछा गया है। एक तरफ देश की राजधानी दी हुई है और दूसरी तरफ उनसे संबंधित, एक तरफ देश दिए हुए हैं और एक तरफ उनसे संबंधित राजधानी दी हुई है। तो डोमिनिका इसकी राजधानी है रोसेउ, सही सुमेलन है। और कोस्टारिका इसकी राजधानी है सैन जोस, ये भी सही सुमेलित है। और ग्रेडेन ग्रेनेडा इसकी राजधानी है सेंट जॉर्ज, ये भी सही सुमेलन है। और ऑप्शन डी में दिया हुआ है होंडुरास और इसकी राजधानी है तेगुसिगल्पा, तो होंडुरास ये सही सुमेलन नहीं है। और पोर्ट ऑफ प्रिंस ये हैती की राजधानी है। ऑप्शन डी राइट आंसर है इसका।
अगला प्रश्न है, भारतीय शैवाल विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? भारतीय शैवाल विज्ञान का पिता एम ओ ए आयंगर को कहा जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर है, एम ओ ए आयंगर। अगला प्रश्न है, ओ टी टी प्लेटफॉर्म में ओ टी टी किसे संदर्भित करता है? तो ओ टी टी प्लेटफॉर्म में O T T O T T संदर्भित करता है ओवर द टॉप को। ओवर द टॉप को ऑप्शन बी राइट आंसर है, ओवर द टॉप. अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची फर्स्ट में घाटी दी हुई है और सूची सेकंड में उनसे संबंधित राज्य दिए हुए हैं। तो पाताल लोक घाटी इसका संबंध छिंदवाड़ा जिला मध्य प्रदेश से है और जोहर घाटी इसका संबंध है कुमाऊं उत्तराखंड से और नेवरा घाटी इसका संबंध है कली कलिम्पोंग दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल से और पांगी घाटी इसका संबंध है चंबा जिला हिमाचल प्रदेश से। तो ऑप्शन इसका बी राइट आंसर है, ए का दूसरा, बी का तीसरा, सी का पहला और डी का चौथा। अगला प्रश्न है, ध्वनि का प्रभाव मानव के कान में कितने समय तक रहता है? तो ध्वनि का प्रभाव मानव के कान में एक बटे दस सेकेंड तक विद्यमान रहता है। ऑप्शन ए राइट आंसर है, एक बटे दस। अगला प्रश्न है, अहमद शाह अब्दाली ने किस मुगल शासक के शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? ऑप्शन ए राइट आंसर है मोहम्मद शाह। अहमद शाह अब्दाली ने मोहम्मद शाह एक मुगल शासक थे, इनके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था भारत की समय संरक्षक टाइम कीप है, अर्थात यह भारत की समय प्रणाली की निगरानी करती है? तो राइट आंसर है सी, डी एस I R राष्ट्रीय भौतिकी प्रयोगशाला। डी एस I R राष्ट्रीय भौतिकी प्रयोगशाला भारत की समय संरक्षण यानी कि टाइम कीपर टाइम कीपर है, अर्थात यह भारत की समय प्रणाली की निगरानी करती है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ आविष्कार दिए हुए हैं और दूसरी तरफ आविष्कारक हैं। तो हाइड्रोजन बम इसका आविष्कार किया था एडवर्ड टेलर ने, और डायनामाइट इसका आविष्कार किया था अल्फ्रेड नोबेल ने, और एनिमेशन इसका आविष्कार किया था एमिल कोहल ने, और बैटरी का आविष्कार किया था एलेसेंड्रो वोल्टा ने। तो सही सुमेलन ऑप्शन डी में नहीं है, बैटरी का आविष्कार किया था एलेसेंड्रो वोल्टा ने।
अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय आय तथा सरकार द्वारा कर सुधार संबंधी प्रयासों के चलते कर राजस्व में आए परिवर्तन के बीच संबंध को निम्नलिखित में से किससे दर्शाया जाता है? ऑप्शन सी राइट आंसर है, कर उछाल से। राष्ट्रीय आय तथा सरकार द्वारा कर सुधार संबंधी प्रयासों के चलते कर राजस्व में आए परिवर्तन के बीच संबंधों को कर उछाल के द्वारा दर्शाया जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से युग्म सही सुमेलित है? तो एक तरफ जानवर दिए हुए हैं और दूसरी तरफ आई यू सी एन स्थिति दी हुई है। ऑप्शन इसका डी राइट आंसर होगा। पहला, दूसरा व तीसरा सभी सही सुमेलित हैं। घड़ियाल गंभीर रूप से संकटग्रस्त प्रजाति है और एशियाई शेर यह एक लुप्त प्रजाति है और डुडोंग ये सुभेद है। Option option D right answer है, पहला, दूसरा व तीसरा सही है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किन रचनाकारों को अभी तक ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है? यानी कि उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किन रचनाकारों को अभी तक ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित होने वाले उत्तर प्रदेश के रचनाकार हैं सुमित्रानंदन पंत, रघुपति सहाय फिराक गोरखपुरी, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अयोग्य और महादेवी वर्मा, नरेश मेहता, अली सरदार जाफरी, कुंवर नारायण, सत्यव्रत शास्त्री, अख अखलाख मोहम्मद खान और अमरकांत, श्रीलाल शुक्ल और केदारनाथ। तो इसमें से उत्तर प्रदेश के ऑप्शन बी में दिया हुआ है, केवल ऑप्शन बी में दिया हुआ है केवल पहला और दूसरा, यानी कि रघुपति सहाय फिराक गोरखपुरी और डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन, ये दो उत्तर प्रदेश के थे। इन रचनाकारों को अभी तक ज्ञानपीठ ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। अगला प्रश्न है, विस्की में कच्चे माल के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? तो विस्की में कच्चे माल के रूप में जौ का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर है जौ। अगला प्रश्न है, मेधातिथि गोविंदराज भारुची और कुल्लूक भट्ट कौन थे? तो मेधातिथि गोविंदराज और भारुची और कुल्लुकल भट्ट ये सभी मनुस्मृति के भाष्यकार थे। ऑप्शन ए राइट आंसर है, मनुस्मृति के भाष्यकार। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारतीय बंदरगाहों के संदर्भ में कौन सा एक सही नहीं है? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश स्थित बाकेरिंकम बाकेरिंकम सातवाहन काल का प्रमुख बंदरगाह था। ये ऑप्शन सही नहीं है, गलत है। बाकी के मोटूपल्ली आंध्र प्रदेश में स्थित काकतीय राजवंश का महत्वपूर्ण बंदरगाह था। और ऑप्शन बी है पुहार चोल साम्राज्य का प्रमुख बंदरगाह शहर था। और टोंडी व कोरकाई पांड्य राजवंश काल में महत्वपूर्ण बंदरगाह था। ऑप्शन आंध्र प्रदेश स्थित मछलीपट्टनम के अस्तित्व का प्रमाण मुख्यतः सातवाहन काल में मिलता है। ऑप्शन डी का सुमेलन सही नहीं है। राइट आंसर होगा डी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन कंप्यूटर पर वायरस के प्रभाव को दर्शाता है? तो उपर्युक्त सभी सही हैं। ये सभी कंप्यूटर पर वायरस के प्रभाव को दर्शाते हैं। कंप्यूटर स्वतः रिबूट हो जाता है, कंप्यूटर बार बार हैंग हो जाता है और कंप्यूटर मेमोरी की सही स्थिति का साइज नहीं बताता है। ऑप्शन डी राइट आंसर है, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है, मध्यकालीन भक्ति आंदोलन के प्रमुख संत चैतन्य महाप्रभु के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो चैतन्य महाप्रभु के संदर्भ में एक कथन सही नहीं है, ऑप्शन डी। कीर्तन घोष इनकी प्रसिद्ध रचना है, ये कथन सही नहीं है। बाकी के सही ऑप्शन है, वे बंगाल में आधुनिक वैष्णव धर्म के संस्थापक थे। उन्होंने सगुण ईश्वर की उपासना एवं कीर्तन के माध्यम से भक्ति का भक्ति का प्रकटीकरण किया और उन्होंने अचित अचिंत्य भेदभाव दर्शन का प्रतिपादन किया। ऑप्शन डी कथन सही नहीं है, बाकी के सभी कथन सही है। अगला प्रश्न है, भारतीय करेंसी नोट पर निम्नलिखित में से किस एक भाषा में करेंसी की वैल्यू नहीं लिखी होती है? ऑप्शन बी राइट आंसर है मणिपुर। भारतीय करेंसी नोट पर मणिपुरी भाषा में एक करेंसी की वैल्यू नहीं लिखी होती है। बी राइट राइट आंसर है मणिपुर। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने अंतर्देशीय मछली पालन में पहला स्थान प्राप्त किया है? तो अंतर्देशीय मछली पालन में उत्तर प्रदेश ने पहला स्थान प्राप्त किया है। ऑप्शन डी राइट आंसर है उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस फसल में फास्फोरस की मात्रा सर्वाधिक होती है? तो बादाम में फास्फोरस की मात्रा सर्वाधिक होती है। ऑप्शन ए राइट आंसर है बादाम। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत देश की जनगणना का दायित्व केंद्र सरकार को प्रदान किया गया है? ऑप्शन ए राइट आंसर है अनुच्छेद 246 के तहत भारत देश में जनगणना का दायित्व केंद्र सरकार को प्रदान किया गया है। ऑप्शन ए राइट आंसर है।
अगला प्रश्न है, सूफीवादी अध्यात्म पर अत्यधिक प्रतिष्ठा अर्जित करने वाले खलीक हसन निजामी ने वर्ष 1931 में मेरठ के मेरठ से कौन सी उर्दू पत्रिका निकाली थी? ऑप्शन सी राइट आंसर है तौहीद। सूफीवादी अध्यात्म पर आधारित प्रतिष्ठित अर्जित अर्जित करने वाले खलीक हसन निजामी ने वर्ष 1931 में मेरठ से तौहीद पत्रिका निकाली थी। ऑप्शन सी राइट आंसर है तौहीद। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग है? भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी सड़क सुरंग। ऑप्शन बी राइट आंसर है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग। अगला प्रश्न है, थाल माल्थस माल्थस के अनुसार जनसंख्या नियंत्रण का सर्वाधिक प्रभाव प्रभावकारी उपाय निम्न में से कौन सा था? तो माल्थस के अनुसार जनसंख्या नियंत्रण का सर्वाधिक प्रभावकारी उपाय था जन्म नियंत्रण। ऑप्शन सी राइट आंसर है जन्म नियंत्रण। अगला प्रश्न है, किसी पौधे के किस भाग को, किसी पौधे के किस भाग को पौधे का रसोई घर या भोजन का कारखाना के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन सी राइट आंसर है पत्ती। अब क्वेश्चन नंबर 103 से लेकर के 115 तक रीजनिंग के कुछ क्वेश्चंस हैं, इनको छोड़ करके हम फिर से सामान्य अध्ययन के प्रश्न करेंगे क्वेश्चन नंबर 116 से। क्वेश्चन नंबर 116 है, हाल ही में राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन द्वारा कहाँ गंगा उत्सव का आयोजन किया गया है? राइट आंसर है नई दिल्ली। हाल ही में राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन द्वारा नई दिल्ली में गंगा उत्सव का आयोजन किया गया है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश ने हॉकी का एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी का खिताब जीता है? तो ऑप्शन बी राइट आंसर है भारत। भारत देश ने हॉकी का एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी का खिताब जीता है। ऑप्शन बी राइट आंसर है भारत। अगला प्रश्न है, राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23 में बड़े राज्यों की सूची में किस राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23 में बड़े राज्यों की सूची में केरल राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है। ऑप्शन ए राइट आंसर है केरल। अगला प्रश्न है, हाल ही में कब राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस मनाया गया है? तो हाल ही में राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस मनाया गया है 9 नवंबर को। ऑप्शन डी राइट आंसर है 9 नवंबर।
अगला प्रश्न है, किस बैंक को business change maker of the year 2023 से सम्मानित किया गया है? तो ऑप्शन सी राइट आंसर है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को business change maker of the year 2023 से सम्मानित किया गया है। राइट आंसर है C, Reserve Bank of India. अगला प्रश्न है, आज़ादी के अमृत महोत्सव और मेरी माटी मेरा देश अभियान में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? तो आज़ादी के अमृत महोत्सव और मेरी माटी मेरा देश अभियान के अंतर्गत ऑप्शन बी राइट आंसर है, गुजरात राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है। राइट आंसर है बी गुजरात। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश ने चीन की बेल्ट एंड रोड पहल से बाहर निकलने की घोषणा की है? ऑप्शन सी राइट आंसर है फिलीपींस। फिलीपींस देश ने चीन की बेल्ट एंड रोड पहल से बाहर निकलने की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में बीपीसीएल बिना रिफाइनरी में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स की आधारशिला रखी है? ऑप्शन बी राइट आंसर है मध्य प्रदेश। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश राज्य में बीपीसीएल बिना रिफाइनरी में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स की आधारशिला रखी है। Option B right answer right answer है मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य ने नंदिनी कृषक समृद्धि योजना शुरू की है? तो नंदिनी कृषक समृद्धि योजना शुरू की गई है उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा। ऑप्शन डी राइट आंसर है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में ये योजना शुरू की गई। इसमें मवेशियों की नस्ल बढ़ाने और दूध उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए नंद बाबा मिशन के तहत नंदिनी कृषक समृद्धि योजना शुरू की गई है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे शिक्षा के क्षेत्र में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो शिक्षा के क्षेत्र में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है नजमा अख्तर को। ऑप्शन बी राइट आंसर है नजमा अख्तर। अगला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने उज्ज्वला योजना उज्ज्वला योजना का विस्तार किस वर्ष तक करने की मंजूरी दी है? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने उज्ज्वला योजना का विस्तार ऑप्शन सी राइट आंसर है 2026 तक करने की मंजूरी दी है। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा भोज वेटलैंड किस राज्य में स्थित है? तो चर्चा में रहा भोज वेटलैंड स्थित है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश राज्य में। राइट आंसर है डी मध्य प्रदेश।
अगला प्रश्न है, हाल ही में घोषित भाषा का बयालीसवां विश्व धरोहर स्थल होयसल के पवित्र मंदिर समूह किस राज्य में स्थित है? तो होयसल के पवित्र मंदिर समूह, क्वेश्चन एक बार फिर से देखते हैं। हाल ही में घोषित भारत का बयालीसवां विश्व धरोहर स्थल होयसल के पवित्र मंदिर समूह किस राज्य से संबंधित है? तो ये मंदिर समूह ऑप्शन सी कर्नाटक राज्य से संबंधित है। राइट आंसर है सी कर्नाटक। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस पशु को खाद्य पशु का टैग मिला है? तो मिथुन पशु को खाद्य टैग, खाद्य पशु का टैग मिला है। ऑप्शन सी राइट आंसर है मिथुन। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश ने दुनिया की सबसे मुफ्त, मुक्त और अर्थव्यवस्था का खिताब जीता है? तो दुनिया की सबसे मुक्त अर्थव्यवस्था का खिताब जीता है ऑप्शन ए सिंगापुर ने। राइट आंसर है ए सिंगापुर। अगला प्रश्न है, भारतीय मूल की किस लेखिका का पहला उपन्यास वेस्टर्न लेन बुकर पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है? तो ऑप्शन बी राइट आंसर है इसका, चेतना मारू। भारतीय मूल की चेतना मारू चेतना मारू लेखिका का पहला उपन्यास वेस्टर्न लेन बुकर पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है। ऑप्शन बी राइट आंसर है चेतना मारू। अगला प्रश्न है, केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में सर्वाधिक हाथी गलियारा है? तो सर्वाधिक हाथी गलियारा ऑप्शन डी राज्य में स्थित है, पश्चिम बंगाल में। तो केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार पश्चिम बंगाल में सर्वाधिक हाथी गलियारा है। डी राइट आंसर है पश्चिम बंगाल। अगला प्रश्न है, हाल ही में टाइम मैगजीन द्वारा जारी 2023 की विश्व की सर्वश्रेष्ठ कंपनियों की शीर्ष 100 सूची में शामिल होने वाली एकमात्र भारतीय कंपनी कौन है? तो टाइम्स मैगजीन के द्वारा जारी 2023 की विश्व की सर्वश्रेष्ठ कंपनियों की शीर्ष 100 सूची में शामिल होने वाली एकमात्र भारतीय कंपनी है Infosys. Option B right answer है इन्फोसिस। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस शहर में विश्व कॉफी सम्मेलन और एक्सपो 2023 आयोजित हुआ है? तो विश्व कॉफी सम्मेलन और एक्सपो 2023 आयोजित हुआ है बेंगलुरु में। राइट आंसर है बी बेंगलुरु। अगला प्रश्न है, टाइम्स हायर एजुकेशन THE द्वारा घोषित वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में भारत का कौन सा संस्थान शीर्ष पर है? तो टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा घोषित वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में भारत का आईआईएससी बेंगलुरु ये संस्थान शीर्ष पर है। ऑप्शन सी राइट आंसर है आईआईएससी बेंगलोर। अगला प्रश्न है, 19वें एशियाई खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो 19वें एशियाई खेलों में भारत ने कुल 107 मेडल जीते हैं। ऑप्शन डी राइट आंसर है 107। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा मानस नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो चर्चा में रहा मानस नेशनल पार्क असम राज्य में स्थित है। ऑप्शन ए राइट आंसर है असम। मानस नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व ने घोषणा की है कि पार्क में स्वैप डिनर यानी कि बारहसिंगा की आबादी में वृद्धि हुई है, इसीलिए असम राज्य चर्चा में रहा है। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा पूसा 44 किस अनाज की किस्म है? पूसा 44 ये धान की किस्म है। ऑप्शन डी राइट आंसर है धान। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर शहर होगा? तो उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर होगा, सौर शहर होगा ये Ayodhya. Option D right answer है अयोध्या। उत्तर प्रदेश नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विभाग अयोध्या को सोलर सिटी के रूप में विकसित करने के लिए काम कर रहा है और सरयू नदी के किनारे एक सोलर पार्क भी विकसित किया जाएगा। एनटीपीसी ग्रीन द्वारा सरयू तट पर 40 मेगावाट का सोलर प्लांट स्थापित किया जाएगा। अगला और लास्ट प्रश्न है, विश्व एथलेटिक्स ने इस वर्ष के एथलीट ऑफ द ईयर के लिए किसे नामित किया गया है? तो ऑप्शन इसका राइट आंसर है ए नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा को विश्व एथलेटिक्स ऑफ द ईयर के लिए नामित किया गया है। राइट आंसर है ए नीरज चोपड़ा। अगर वीडियो आप लोगों को यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं और लाइक भी नहीं करते हैं, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है बस एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।